Hello everyone, this is Pankaj from IG classes. I welcome you all in our new session, जहां पे हम mental ability का प्रैक्टिस थर्ड करेंगे। As all of you know that कि हमने इसके दो सेट कंप्लीट कर लिए हैं, यानी कि 30 क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया है। आज हमारा थर्ड सेशन है, इसके बाद हमारे अप्रॉक्सीमेटली 45 क्वेश्चन हो जाएंगे। जैसे कि मैंने आपके कमेंट देखे हैं सबके कि हर एक स्टूडेंट का ये मानना है कि ये लेक्चर सीरीज मुझे जब तक एग्जाम है तब तक कंटिन्यू करनी चाहिए, तो जितना मुझसे पॉसिबल हो पाएगा मैं ये करूंगा, बट रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी बनती है कि आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारी वीडियो को लाइक करें अगर आपको कंटेंट अच्छा लग रहा है तो, ठीक है। और हर एक स्टूडेंट मुझे मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे फॉलो कर सकता है, क्या सर्च करके @pankaj_0498। और पीडीएफ आप सबको कहाँ मिलेगी? हमारे आईजी कमल क्लासेस के टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक मैं लास्ट में बताऊंगा। और वैसे लिंक बताने की ज़रूरत तो है नहीं, मैक्सिमम आप सीधे सर्च करें टेलीग्राम में जाके आईजी क्लासेस, आपको सबसे पहला जो चैनल है वो हमारा ही मिलेगा। अप्रॉक्सीमेटली 60,000 के अराउंड स्टूडेंट है हमारे चैनल पे यूट्यूब पे, और 24,000 के अराउंड है हमारे कहाँ पे, टेलीग्राम के चैनल पे। बट मेक श्योर ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स वहाँ पे ज्वाइन करें। और मैं बाकी भी जो आपके डाउट्स देख रहा हूँ, don't worry about that, मैं सारे डाउट्स के कंबाइंड वीडियो सेशन लाऊंगा जिसका नाम होगा डाउट सेशन, ठीक है। हर एक क्वेश्चन, जिस क्वेश्चन में आपको डाउट आ रहा है वो करवा पाऊंगा। बट उससे पहले अगर किसी को नॉर्मल सा डाउट है, ज़्यादा बड़े माइनर सा डाउट है, या कुछ स्पेसिफिक कुछ पूछना है एग्जाम के रिलेटेड, तो वो मुझे मेरे इंस्टाग्राम हैंडल में आके पूछ सकता है, ठीक है, ओके। तो आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं हम। ओके, ये रहा पहली क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जो वेन डायग्राम से है। जैसे कि मैंने आप सबको बोल रखा है कि वीडियो को पॉज करेंगे सब, उसके बाद उसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताएंगे। मैं देख रहा हूँ ऐसा बहुत कम बच्चे कर रहे हैं। बेटा ऐसा नहीं चलेगा, अगर आप साथ साथ में निकालोगे वीडियो देखते देखते तो किस हिसाब से प्रिपरेशन होगी आपको, आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी गलती कैसे हुई है, इंप्रूवमेंट कैसे करोगे। आप वीडियो को पॉज करो, पहले खुद निकालो, फिर उसका आंसर देखो मैच कर रहा है या नहीं कर रहा। अगर नहीं कर रहा तो उसकी गलती को आइडेंटिफाई करो, क्योंकि आपकी इंप्रूवमेंट आप पर ही डिपेंड करती है। तो मेक श्योर नेक्स्ट टाइम से ऐसा ना हो, तो आप स्टार्ट करते हैं। I hope सबने निकाल लिया होगा, तो चलो स्टार्ट करते हैं। कहता है वुमेन, मदर्स और इंजीनियर के बीच का वेन डायग्राम क्या बनेगी। ठीक है, देखो हमें पता है कि जितनी भी मदर्स हैं वो वुमेन्स होती हैं, तो ऑल मदर कंटेन्स वुमेन्स। ठीक है, नेक्स्ट इंजीनियर। बेटा इंजीनियर सारे की सारी वुमेन्स तो नहीं होती, सारी की सारी मदर्स भी नहीं होती, बट कुछ एक होती है ना, तो यानी कि सम तो आएगी, यानी कि कुछ इस टाइप का बनेगा जो हमें कहां दिख रहा है, ई पे। क्योंकि देखो डी पे क्यों नहीं है, क्योंकि वहां पे मदर्स वाले में नहीं आ रहा है ना, बट कुछ इंजीनियर मदर्स भी तो हो सकती हैं, इसीलिए option number E will be correct answer. Okay, next question फिर से वेन डायग्राम का, वीडियो को पॉज करो, आंसर को कमेंट में बताओ। तो चलो ये क्वेश्चन करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन डायरेक्शन देख लो। अब क्वेश्चन पूछ रहा है वो जो सिंगर्स हैं, सिंगर्स वो वाले जो डांसर्स भी हैं। ठीक है, पहले सिंगर्स और डांसर होते हैं, जो सिंगर्स है और डांसर भी हैं, तो सिंगर्स और डांसर दोनों हैं, तो वो कौन से हमारे पास, देखो यानी कि वो ट्राइंगल में भी आने चाहिए और इस रेक्टेंगल में भी। वो कौन से आ रहे हैं, एक तो आर आ रहा है, एक एम आ रहा है, सॉरी पी आ रहा है, क्यू आ रहा है और यू आ रहा है। ठीक है, ये बट आगे भी क्वेश्चन है, बट not actor और वायलिनिस्ट, वो ना ही एक्टर होने चाहिए ना ही वायलिनिस्ट। ठीक है, क्यू क्या हो गया, क्यू तो एक्टर हो गया, नहीं आ सकता। यू क्या हो गया, वायलिनिस्ट हो गया, ये भी नहीं आ सकता। पी भी एक्टर हो गया, नहीं आ सकता। तो ऑप्शन क्या बचा, R, which is option number A. तो ऑप्शन नंबर ए क्या हमारा करेक्ट आंसर। ओके, तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, वीडियो को पॉज करो, आंसर बताओ। ठीक है, हो गया सबका। चलो आप देखो, कहता है सम हाई हेलो, आपने हाई हेलो भेजा, कुछ का रिप्लाई आ गया हाई, क्या आ गया रिप्लाई, हाई आ गया रिप्लाई। ठीक है, बट कोई भी हाई यो में कन्वर्ट नहीं हुआ, बट जो कुछ हाई थे वो किस में कन्वर्ट हो गए, बेब्स में कन्वर्ट हो गए। आपकी किस्मत अच्छी थी जो ऐसा हो गया ना, ये वाले लकी पर्सन है जिनका ये हो गया भाई। अब देखो क्वेश्चन के अब conclusion, no babe is yo, कोई भी बेब यो नहीं होगी, can't say doubtful. No hello is babes, कोई भी हेलो बेब्स नहीं है, डाउटफुल, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। सम हाई are यो, कुछ हाई यो है, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल गलत भाई, हाई तो कोई यो में कन्वर्ट ही नहीं हुआ। ऑल बेब्स are high, सारे के सारी बेब्स हाई हैं, कुछ का तो हमें पता है बट सबका नहीं पता, तो अगेन डाउटफुल। तो हमारे पास ऑप्शन क्या बनता है, नन फॉलोज, कोई भी पूरी तरीके से फॉलो नहीं कर रहा, that is option number D.
हमारा क्या हुआ, करेक्ट आंसर। क्लियर हो गया? तो फिर ये वाला क्वेश्चन करो, फिर क्लियर हो गया तो। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, वीडियो को पॉज करो और क्या सोल्यूशन आया वो कमेंट सेक्शन में बताओ। और हाँ, वीडियो के एंड में सब एस्पिरेंट अपना स्कोर कमेंट में बताएंगे, ठीक है। कमेंट में बताना जरूरी है, शर्माओ मत कि अगर आपके कम आए हैं, आपको सीखना है, आपको भी तो पता चले। अच्छा चलो, अगर किसी ने कमेंट में नहीं बताना है तो एक पेज लो, वाइट पेज, उसमें डेट वाइज या प्रैक्टिस वाइज लिखो कि फर्स्ट में मेरे कितने मार्क्स आए थे, सेकंड में कितने मार्क्स आए हैं, ठीक है। वो सब लिख के मुझे इंडिविजुअली इंस्टाग्राम पे सेंड करो, ठीक है। जब ये 5 सेशन हो जाएंगे मुझे सबका रिजल्ट चाहिए कि कितनी इंप्रूवमेंट हुई है, ठीक है। ओके, स्टार्ट करते हैं। सम कप्स are kite, कुछ कप्स के हैं काइट है, बिल्कुल है जी। ऑल काइट्स are pan, सारे के सारे काइट्स के हैं पैन्स, ठीक है जी। But no pan is a spoon, कोई भी पैन के स्पून नहीं है, ठीक है। मान लिया जी, जो आपने बोला हमने मान लिया, मानना पड़ेगा। अब कंक्लूजन के अकॉर्डिंग देखो, सॉरी यहाँ पे मैं ऑप्शन डालना भूल गया, बट हम यहीं से कर लेंगे। No kite is a spoon, बिल्कुल सही। सम कप्स are pan, बिल्कुल सही। All pan being cup is a possibility, सारे के सारे जो पैन है वो कप हो सकते हैं, पॉसिबिलिटी बिल्कुल है। ऑल स्पून्स are kite, नहीं जी, सारे के सारे स्पून तो काइट हो ही नहीं सकते, क्योंकि स्पून पैन के अंदर नहीं जा सकता तो काइट के अंदर कैसे जाएगा, बिल्कुल गलत। Some kite not being cup is a possibility, not being cup बिल्कुल सही। तो हमारा first, second, third and fifth क्या आ गया, सही आ गया। क्लियर, क्लियर हो गया? क्लियर वो वाला नहीं कि दिमाग से हट गया, मतलब कंसेप्ट क्लियर हो गया, ठीक है, हो गया। तो आगे चलो, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, इनइक्वालिटी। ओके, हमें क्वेश्चन को बनाना कैसे, उससे पहले एक चीज बता दूं। मान लो कंसेप्ट सीख लेते हैं, अगर a is greater than equal to b आ जाए, फिर ग्रेटर देन c आ जाए, is equal to d आ जाए, हमें पूछा जाए क्या होगा, a is greater than d होगा, a is greater than equal to d होगा, या a is equal to d होगा। देखो जब भी ऐसे जाते जाते हमारे पास ग्रेटर देन का साइन आ जाए तो फर्स्ट प्रेफरेंस इसको दी जाएगी, सेकंड इसको दी जाएगी, थर्ड इसको दी जाएगी। अगर ये तीनों ऑप्शन में है तो हमारा ये करेक्ट होगा, बट अगर ये वाला ऑप्शन में नहीं आता तो हमारा ये करेक्ट होगा, बट अगर ये वाला भी ऑप्शन में नहीं है तो then ये करेक्ट होगा। ठीक है, ओके, हम बेसिकली हमें प्रेफरेंस किसको देनी है। तो पहला P is greater than D, P is greater than A है और A is greater than D है, ये करेक्ट। अब Y is greater than D, okay, Y is greater than A है, A is greater than D है, यानी कि ये भी ट्रू, यानी कि यहाँ पे बोथ फॉलोज, दोनों के दोनों क्या कर रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं। ठीक है, अब जिसको थोड़ा सा डाउट रह गया ना इस वाले क्वेश्चन में, तो अगले वाले क्वेश्चन में क्लियर हो जाएगा। चलो एक तरीका और बताया तुम, सॉरी यहाँ पे तो वो ही बता रखा है सिंपल। अब मैं यहाँ पे बताता हूँ कि आप इस क्वेश्चन को और किस तरीके से कर सकते थे। ठीक है, देखो जैसे यहाँ पे था P is greater than R is equal to A, A is less than Y। हमारे पास यहाँ पे हम D is greater than A, ठीक है, जहाँ पे हम ऐसा रखते हैं D is greater than A, sorry D is less than A ना, तो हम ऐसा लिख सकते हैं A is less than D। तो हमें पहली क्या चीज पूछी गई है, P is greater than D, sorry A is greater than D, हाँ A is greater than D है ना, ठीक है, P is greater than D है, पहला फॉलो हो गया। अब D is greater than, sorry D is less than Y, okay, Y A से बड़ा है, फिर A D से बड़ा है, तो ऑब्वियसली बात है Y is greater than D। तो आप इस तरीके से भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, अगला क्वेश्चन यहाँ पे तो सिंपल दे रखा है, बोल रहा है O is greater than S। हमें हमेशा ग्रेटर वाले साइड से पढ़ना है क्योंकि हमारी साइकोलॉजी ग्रेटर वाले को काफी आसानी से समझ लेती है। तो देखो O is greater than equal to M, M is greater than, सिर्फ ग्रेटर देन का साइन आ गया, आगे कहीं ये वाला साइन तो नहीं है, नहीं है ना, तो यानी कि हमारा क्या आ गया, ये करेक्ट आ गया अपने आप ही। अब C is greater than D, बेटा C तो हमेशा छोटा है, इससे छोटा तो बड़ा तो किसी से नहीं है, तो ये तो ऑटोमेटिकली गलत हो गया। तो option number D will be our correct answer. ठीक है, समझ आई बात। चलो अगले क्वेश्चन पे, जो नंबर सीरीज क्या है। अच्छा, सभी इस वीडियो को पॉज करेंगे और इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताएंगे। कर लिया सबने? Very good. तो चलो अब मैं स्टार्ट करूं। देखो मैंने आपको एक चीज बताई थी, अगर हमारी नंबर सीरीज ड्रास्टिकली चेंज आ रहा है तो मल्टीप्लिकेशन का कंसेप्ट है। ठीक है, तो यहाँ देखो 8, 29, 113, 449 और हमें बताना है। तो पहले हम मल्टीप्लिकेशन करके देखते हैं। ठीक है, 8 कितने के अराउंड है, 4 भी बोल सकता हूँ, 3 भी बोल सकता हूँ, है ना। चलो 4, 8 4 जा 32 माइनस 3 है, इंटू 4 माइनस 3 करके आ रहा है। 29, 4 जा कितना होता है 120, कितना हो गया 4 जा, that is 116 minus 3। ठीक है, यहां तक तो ये रूल फॉलो कर रहा है, क्या आगे ये करता है देखते हैं।
तो 113 इंटू 4 कितना होता है, into 4 that is 452 minus 3। बिल्कुल फॉलो कर रहा है यार, फॉलो कर रहा है ना मल्टीप्लिकेशन वाला। अब यहाँ पे देखते हैं आगे क्या आएगा। अब 449 इंटू 4 करो, कितना आया, into 4 that is 1796, but minus 3 भी तो करना है, यानी कि 1793 that is option number D हमारा क्या गया करेक्ट आंसर। तो समझ आया, मैंने ये चीज आपको पहले ही बता रखी थी कि हम इस तरीके से करेंगे मल्टीप्लिकेशन करके, क्योंकि यहाँ पे ड्रास्टिकली चेंज आ रहा है। तो हमारा क्वेश्चन काफी आसानी से हो गया। अब देखो ये क्वेश्चन इस टाइप का मैंने सेकंड क्लास में करवाया था, है ना। देखो यहाँ पे इंक्रीमेंट हो रही है, फिर डिक्रीमेंट हो रही है, फिर कुछ हो रहा पता नहीं, बट लास्ट में फिर से इंक्रीमेंट हो रही है। तो यानी कि ये डबल पैटर्न वाला क्वेश्चन आ गया। मैं यहाँ पे लिखता हूँ 8 24 12 डैश 18 54। तो देखते हैं 8 कितने जा, प्लस या मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन ज़्यादा आसान लग रहा है ना। 8 3 जा 24, ओके यहाँ पे कम हो रहा है तो 24 से 12 जानो तो डिवाइड बाई 2 करना पड़ेगा। इसके आगे इंक्रीमेंट हो रही है हमें नहीं पता क्या हो रही है, डिक्रीमेंट हो रही है नहीं पता, बट यहाँ पे हम फाइंड आउट कर सकते हैं इंटू 3, मतलब इस मल्टीप्लाई बाई 3, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे भी मल्टीप्लाई बाई 3 होना चाहिए। तो मल्टीप्लाई बाई 3 करके कितना आया 36, ठीक है। अब 36 को डिवाइड बाई 2 करके देखो क्या आता है, 18 आ रहा है, यानी कि 36 तो फुली सेटिस्फाई कर रहा है, तो यानी कि ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ तक मुझे लगता है jkssb के पैटर्न को एनालाइज करते हुए कि इस टाइप का पैटर्न इस बार एक्सेप्ट कर सकते हैं हम, ठीक है, ओके, हम उम्मीद कर सकते हैं कि इस टाइप का पैटर्न आएगा। तो इस टाइप के पैटर्न के हो सके तो मैं क्वेश्चन प्रोवाइड कराऊंगा ग्रुप में, अब ट्राई करना कि वहां पे सॉल्व कर सको, ठीक है। Next question that is of blood relation, खूनी रिश्ते के बारे में। कहता है B and C are sibling, तो सिबलिंग है, भाई बहन है, भाई भाई है या दोनों बहनें हमें नहीं पता, तो is equal to का साइन है। कहता है M has 2 children, M के दो बच्चे हैं, मतलब एक जो भी होगा, ठीक है, दो बच्चे होंगे, हमें नहीं पता दोनों मेल है या दोनों फीमेल है, okay. And M is a son of, and he is a son of E, M is a son of E, okay. E who is a father in law of H, ससुर है एच का, तो एम की वाइफ ही होगी वो, okay. H has only one son, H का एक ही बेटा है, ओके, एक बेटा मान लिया, तो यानी कि बी और सी होंगे, दो बच्चे हैं तो okay. And C is not a grand daughter, C grand daughter नहीं है तो सी क्या होगा, ग्रैंड सन होगा, तो यहाँ पे क्या गया ई, सॉरी यहाँ पे क्या गया बी, है ना। अब question, how is B related to E, B E का क्या लगता है या क्या लगती है, बी क्या हमारी डॉटर, ओके, ई हमारा, तो बेटा ई के बेटे की बेटी क्या हुई उसकी, क्या हुई, पोती, जिसको हम बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में सॉरी ग्रैंड डॉटर। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए क्या हुआ, करेक्ट आंसर। अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 पे चलेंगे सब, that is of statement and conclusion. ठीक है, ये क्वेश्चन ना काफी आसान है, बस हमें यहाँ पे एक कंसेप्ट सीखना है। ठीक है, पहले हम क्वेश्चन को पढ़ता हूँ फिर कंसेप्ट सिखाता हूँ। कहता है डोमेस्टिक डिमांड्स इंक्रीज हो रही है काफी तेजी से as compare to their production, but domestic demand increase हो रही है बट उसकी प्रोडक्शन कम हो रही है। ओके, अब कंक्लूजन में क्या दे रहा है, कहता है crude oil must be imported. ठीक है, होना चाहिए अगर ऐसा कुछ हो रहा है, और domestic demand should be reduce. ठीक है, अब मुझे एक चीज बताओ, अगर मैं ये चीज को इंपोर्ट करना स्टार्ट कर दूंगा, क्या मुझे डिमांड के रिडक्शन की जरूरत है? बिल्कुल नहीं। अगर आपके पास आपको 10 kg rice खरीदने हैं ना, ठीक है, अगर आपके पास 50 kg आ रहे हैं तो आप इसकी डिमांड कम क्यों करोगे? बट अगर आप इसकी डिमांड को कम कर दोगे तो आपको इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दोनों के दोनों हैं तो ठीक, बट एक दूसरे के साथ रिलेट नहीं कर पा रहे हैं। तो आइदर वन और टू, तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर। I hope ये वाला थोड़ा ट्रिकी सा पार्ट रहता है, बट I hope मैंने कंसेप्ट क्लियर करने में आपकी हेल्प करी होगी। अगर आपको ये मेरा एफर्ट अच्छे लग रहे हैं तो मेक श्योर कि वीडियो को लाइक करें। ठीक है, okay, question number 11, that is of order and ranking. ठीक है, अभी तक इसका क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आया है, बट आने के 98% चांसेस हैं, क्योंकि jkssb अपने पैटर्न को हमेशा अब चेंज कर रही है ना। तो अब देखते हैं क्वेश्चन क्या है। M is older than R. Okay, M किससे बड़ा है? आर से, बिल्कुल सही बात है। Q is younger than R, यानी कि आर किससे बड़ा है? क्यू से। अच्छा, क्यू एन से भी बड़ा है, okay. And N is not old, N सबसे ओल्ड नहीं है। एम, ओके, एन ओल्ड नहीं है, ठीक है। तो बेटा देखो, एम अगर आर से बड़ा है, आर मेरा क्यू से बड़ा है और क्यू मेरा एन से बड़ा है, हमें ओल्डेस्ट बताना है। ओल्डेस्ट कौन सा, सबसे बड़ा कौन सा, यहाँ पे एम दिख रहा है, तो यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया हमारा आंसर। ओके, क्लियर। तो चलो अगले क्वेश्चन पे फिर, अगर ये कंसेप्ट क्लियर है तो। अच्छा, ये डिस्टेंस एंड डायरेक्शन क्या है भाई, डी एंड डी का।
और ये क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क में दे रहा हूँ क्योंकि हर बार अब मैं ट्राई करूंगा कि एक क्वेश्चन आपको एज अ होमवर्क भी मिले। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Every aspirant should tell me in comment section, ठीक है, कमेंट सेक्शन में बताएगी। ओके, तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अच्छा, अगले तीन क्वेश्चन हमारे स्पीड, टाइम एंड डिस्टेंस हैं, तो उसके लिए पहले मैं कंसेप्ट सिखाऊंगा आपको, ठीक है। कंसेप्ट क्या बोलता है कि अगर आपको डिस्टेंस फाइंड आउट करना है और हमें एक, मान लो एक बंदा ए पॉइंट से बी गया एक्स की स्पीड से, ठीक है, बी से वापिस ए में आया वाई की स्पीड से, ठीक है, और जो इसमें टाइम का डिफरेंस लगा, मान लो इसमें 4 घंटे लगे होंगे, इसमें 3 घंटे लगे, हमें टाइम का डिफरेंस दे रखा है 1 आवर, तो हम कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे? स्पीड 1 जाने की इंटू स्पीड 2 आने की, जो स्पीड बड़ी होगी उसमें से छोटी को माइनस करें और मल्टीप्लाई में time difference on both ways, ठीक है। इस फॉर्मूले को यूज करके हम अगले दो क्वेश्चन करेंगे। ये ट्रिक सिखाई है मैंने, बेसिक नहीं है ये, तो I hope ये आपको कंसेप्ट यानी कि ट्रिक क्लियर होगी होगी। अब इसके क्वेश्चन करेंगे तो और क्लियर हो जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 पहले करते हैं। A train was late by 6 minute, difference दे दिया, अगर वो सही टाइम पे पहुंचती और अब वो लेट पहुंच रही है 6 मिनट का। कहता है अगर वो ड्राइवर 4 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को इंक्रीज करता है एट the next station जो 36 किलोमीटर अवे है, मतलब यानी कि डिस्टेंस दे दिया कितना, 36। Okay, the train reach on time, तभी जाके ट्रेन टाइम पे पहुंचेगी। अभी कितने मिनट लेट हो रही है, 6 minute. Find the original speed. मान लो उसकी हमने ओरिजिनल स्पीड को लेट किया एस, बट अब वो कितनी स्पीड को चेंज कर रहा है, एस प्लस 4, ठीक है। अब दोनों स्पीड का डिफरेंस कितना आया, 4 का। ओके, कितने मिनट टाइम कितना है, 6 मिनट लेट हो रहा है, यानी कि 6/60। इसको सॉल्व किया यानी कि 1/10, यानी कि 40, which is equal to S into S plus 4 divide by 40। अब ये देखो 36 into 40 is equal to S into S plus 4। यहाँ पे दिख रहा है S की वैल्यू 36 होगी, S plus 4 की अपने आप 40 हो जाएगी, यानी कि ओरिजिनल स्पीड कितनी थी उसकी, 30 किलोमीटर पर आवर की, ठीक है। अब मैं यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछ सकता हूँ आपको कि अब जब उसने स्पीड इंक्रीज कर ली तो उसकी टोटल स्पीड कितनी होगी, अब क्या होगी, S plus 4 यानी कि 34 की स्पीड होगी। क्लियर।
समझ आई बात? डिस्टेंस हो गया, स्पीड, अब मैं टाइम भी पूछ सकता हूँ आपसे, है ना। तो ये इस पैटर्न पे क्वेश्चन था। अब अगला क्वेश्चन यानी कि जो बेसिकली हमारा पिछला क्वेश्चन है 13 क्वेश्चन, वो इसका थोड़ा सा एडवांस्ड वर्जन है, ठीक है। कहता है man cover a certain distance on a scooter and he travel 3 kilometre per hour. कहता है एक सर्टेन डिस्टेंस चलता है, ओके, डिस्टेंस हमें फाइंड आउट करना है, ओके, स्पीड चलता है and he travel 3 kilometre per hour fast. अगर वो 3 किलोमीटर पर आवर फास्ट होता है तो मान लो पहले उसकी स्पीड एस थी, अब उसकी स्पीड कितनी होगी, s + 3, तो टोटल डिफरेंस कितना आया 3 का। देखो अगर वो टाइम इस पे चलता तो उसको एग्जैक्ट टाइम पे पहुंचता, अगर वो स्पीड को इंक्रीज करे अब उसको 40 मिनट कम लगेंगे, ठीक है। डिफरेंस कितना गया 40 मिनट का, यानी कि 40/60। अभी तक जो क्वेश्चन दिया था ये, but if he decrease his speed by 2 kilometre then he becomes 40 minute late. Distance same रहा, यानी कि इस बार भी d की वैल्यू, यानी कि s को मान लिया ओरिजिनल स्पीड, अगर वो स्पीड को कम करता यानी कि s - 2, यानी कि इस स्पीड से चलता तो वो लेट 0 मिनट होता, यानी कि एग्जैक्ट टाइम पे पहुंचता, बट उसने स्पीड को 2 किलोमीटर पर आवर से रिड्यूस कर लिया तो वो कितने मिनट लेट पहुंच रहा है, यानी कि उसको 40 मिनट एक्स्ट्रा लग रहे हैं, ठीक है। डिफरेंस कितना गया 2, ठीक है, 40 मिनट एक्स्ट्रा लग रहा है, डिफरेंस कितना गया टोटल 40/60 का। अब यहाँ पे जो d है यहाँ पे d है सेम है, तो दोनों इक्वेशन क्या हो जाएंगी इक्वेट, यानी कि s into s by 3 into 40/60 must be equal to s into s minus 2 by 2 into 40/60। अब यहाँ पे सब मल्टीप्लिकेशन है, ये भी कटेगा, ये और ये कटेगा। अब ये बाकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके क्या है हमारे पास, यानी कि 2s plus 6 is equal to 3s minus 6, ठीक है, यानी कि s is equal to 12, यानी कि उसकी ओरिजिनल स्पीड कितनी होगी हमारे पास 12। क्वेश्चन में क्या पूछा है, डिस्टेंस। देखो स्पीड निकल गई, अब इसमें वैल्यू डाल दो, डिस्टेंस आ जाएगा। डिस्टेंस is equal S की value 12 into 15 by 3 into 40 by 60, 15 4 जा 4 10 जा 3 4 जा, यानी कि आंसर आया 40 kilometre, which is equal to option number C. I hope ये वाला क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। मैं एक बार फिर से इस क्वेश्चन को रिपीट कर देता हूं, ठीक है। ओके, देखो क्वेश्चन में बोल रहा है कि अगर एक बंदा 3 किलोमीटर स्पीड अपनी बढ़ा देता है, ठीक है, वो 40 मिनट कम टाइम लेता है। डिस्टेंस का फॉर्मूला भी हमने पढ़ा, ओरिजिनल स्पीड को लेट कर लिया एस, अगर वो 3 से बढ़ाता है तो डिवाइड होगा इन दोनों का डिफरेंस, कितने मिनट कम लेता है डिफरेंस 40/60, फर्स्ट कंडीशन। सेकंड, अगर वो स्पीड को 2 किलोमीटर पर आवर से कम करता है तो ओरिजिनल स्पीड एस कम कर रहा है तो s - 2, difference कितना आया 2, यहाँ पे आ गया। अब कितना टाइम कम ले रहा है 40 मिनट, यानी कि 40/60, डिफरेंस कितना आया 40/60, ठीक है। अब दोनों जगह डी डी था तो मैंने दोनों इक्वेशन को इक्वेट कर दिया, सिर्फ वैल्यू डाली, इक्वेट किया। यहाँ पे 40/60 40/60 कटा, एस एस कटा, 2 को इधर मल्टीप्लाई किया, 3 को इधर किया, तो यहाँ से एस की वैल्यू आ गई 12। बट हमें स्पीड नहीं निकालनी थी, हमें निकालना था डिस्टेंस। तो अब किसी भी इक्वेशन में वैल्यू डाल दो, तो मैंने इस वाली इक्वेशन में डाला एस की जगह 12 यानी कि s plus 3 15 into 40/60 by 3। इसको सॉल्व किया तो डी की वैल्यू आ गई 40। यहाँ पे और क्या क्या क्वेश्चन पूछ सकता है, अब मुझे आप ये बताओगे क्वेश्चन, ठीक है, क्वेश्चन ये बताओगे कि जब उसने स्पीड डिक्रीज की अपनी, ठीक है, तो उसकी स्पीड क्या रही होगी, ठीक है, और अगर वो डिक्रीज स्पीड के साथ कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर पाता अगर ओरिजिनल डिस्टेंस ये था, ठीक है। अगर उसने स्पीड इंक्रीज कर ली तो उसको कितना टाइम लगा होगा, वो तो वैसे दे रखा है 40 मिनट्स, ठीक है, ओके क्लियर। ये रहा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 हो गया, क्वेश्चन नंबर 15, ओके क्वेश्चन नंबर 15 पढ़ते हैं हम, ठीक है। A boy goes to a school with the speed of 3 km per hour and return with the speed of 2 km per hour. If he takes 5 hours in all distance in kilometer. ठीक है, टोटल कितना टाइम ले रहा है वो 5 घंटे, तो उसका विलेज कितने दूर होगा, विलेज उसका कितनी दूर होगा, तो कैसे निकालेंगे हम क्वेश्चन को, कैसे सॉल्व करेंगे भाई बताओ मुझे, इसका आंसर क्या आएगा? शाबाश, बता सकते हो? चलो ये क्वेश्चन में अब आपको देखो टोटल टाइम कितना लग रहा है हमें, टोटल टाइम दे रखा है, है ना, जाने का डिस्टेंस आने का डिस्टेंस, सेम पैटर्न का क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन अब आप करके बताओगे, इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताओगे, ठीक है। I hope ये वाला कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा, इस टाइप के क्वेश्चन आपके क्लियर होंगे। नेक्स्ट टाइप में मैं ट्राई करूंगा कि ट्रेन वाले क्वेश्चन लेके आऊं, जो कि jkssb के बाकी जो पीछे वाले एग्जाम हुए हमारे एक्सटेंशन एजुकेटर हो गया, उसके बाद हमारा उस एक्सटेंशन एजुकेटर का एग्जाम हुआ, बाकी जो एग्जाम हुआ उसमें जो आया था, ठीक है, तो उस टाइप के क्वेश्चन लेके आऊँगा, ठीक है। I hope आज का सेशन आप सबको अच्छा लगा होगा हमारा। आप सबको जैसे पता है पीडीएफ हमारे यहाँ पे मिलेगी। मेरे साथ कनेक्ट करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे आप क्या सर्च करोगे, pankaj_0498, आप मेरे साथ यहाँ पे जुड़ सकते हो, ठीक है। बाकी रही बात आपके डाउट्स की, तो वो don't worry about it, जहां जहां आपको डाउट होंगे मैं बैठा हूं सॉल्व करने के लिए। और जल्दी ही हम JKPSI का पूरा एग्जाम स्टार्ट करेंगे, पूरा सिलेबस मैं फ्री ऑफ कॉस्ट करूंगा और मैं ये आपको श्योरिटी दे दूंगा कि आप किसी भी पेड कोर्स के साथ मेरा कंटेंट को मैच कर सकते हैं, उससे बेटर ही मिलेगा आपको, उससे कम नहीं मिलेगा। तो उससे पहले आप इस वाले एसआई की एग्जाम्स की अच्छे से तैयारी दो, ठीक है। पर्टिकुलर जहां जहां डाउट आ रहे हैं उसकी बताते चलो मुझे कमेंट सेक्शन में, या आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम हैंडल में बता सकते हो, तो जिसके मुझे ज़्यादा मैसेज दिखेंगे मैं उसकी वीडियो ले आऊँगा, ठीक है dears. Thank you and have a good day.